हेलो फ्रेंज तो आज हम नेक का एकदम नया डिजाइन बनाएंगे इसे हम पिंटक्स, पर्ल्स और फैब्रिक पट्टी के साथ रेडी करेंगे ये डिजाइन बिल्कुल नया है और आपने अभी तक यूट्यूब पे नहीं देखा होगा और आपको भी बहुत ही पसंद आएगा तो चलिए डिजाइन बनाना शुरू करते हैं तो सबसे पहले मैंने सेम कुट्टी वाले फैब्रिक से ये एक पट्टी कट की है ये पट्टी मैंने साड़े चार इन चौड़ी रखी है ये देखिए और लंबाई में ना मैंने ये 15-16 इंच ली है और इसकी उल्टी साइड पे ना मैंने पेपर पेस्टिंग भी लगा ली है ये देखिए अब हमने ने इसमें पिंटक्स डालनी है तो उसके लिए ना हमने इसे ऐसे उल्टा करके ही रखना है और एक तरफ से इसे डाइगनल छेप में ऐसे फोल्ड कर लेना है ऐसे फोल्ड करते हुए यहाँ पे बिल्कुल किनारी की पिंटक्स लगानी है एक पिंटक्स हमने ऐसे लगा ली है अब हमने आधे इंच का गैप लेना है इस तरीके से आधे इंच का gap लेंगे और फिर शे फैब्रिक को फोल्ड करते हुए यहाँ पे भी किनारी की पिंटक्स लगा लेंगे ऐसे ही न हमने आधे अधे इंच के gap पे पूरे पेटरन के उपर पिंटक्स लगा लेनी है अगर आप इस तरीके से पेपर पेस्टिंग लगा के पिंटक्स लगा लेंगे न तो पिंटक्स में बहुत ही अच्छी फिनीशिंग आएगी तो पिंटक्स लगा के न हमने ये पेटरन को ऐसे रेडी कर लिया है और ये लंबाई में न हमारा साड़े 13 इंच रेडी हुआ है और इस पेटरन के न मैंने तीनों साइड पे आधे आधे इंच का एक्स्ट्रा मार्जन लेते हुए सीधे सीधे मार्क कर लिये हैं अब हम इसी मार्किंग के उपर अपनी लेस को रखेंगे और स्टिच करेंगे तो मैं इस पेना ये वाली लेस को ऐसे उल्टा करके रखूंगी अपनी मार्किंग के बिल्कुल उपर-उपर और लेस की किनारी को दबाते हुए सिलाई लगाऊंगी बहुती खूबसूरत हमारा ये डिजाइन बनके ऐसे रेडी होगा और मेरे ऐसे ही डिजाइन देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और रात में बेल आइकोन जरूर दबाएं ताकि मेरी आने वाली हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे पेटरन के तीनों साइड पे न हमने ये वली लेस को ऐसे स्टिच कर लिया है अब हमने लेस को ऐसे सीधा करते हुए ऐसे पेटरन को पलट लेना और लेस को सीधा कर लेना है और यहाँ पे न हमने इसे प्रेस कर लेना है कोई भी सिलाई नहीं लगानी है तो ऐसे इस पेटरन को मैंने प्रेस करके रेडी कर लिया है अब हमने इसके साथ की एक और पट्टी कट करनी है ये पटी न हमने दो इंच ओड़ी लेनी है ये देखिए और लंबाई में भी न इससे एक इंच कम लेनी है और इसकी उल्टी साइड पे भी न ऐसे मैंने पेपर पेस्टिंग लगा ली है ये देखिए तो ये चोटी वाली पटी के उपर न हमें समोसा ट्रेंगल स्टिच करने है तो उसके लिए न मैंने ये ट्रेंगल पहले से रेडी कर लिए है तो मैं आपको बता दूँ ये आपने कैसे रेडी करने है ये ट्रेंगल बनाने के लिए आपने स्क्वेर में पीस्स कट करने है चो फिर ये खुलते नहीं हैं, ऐसे ही रहते हैं प्रेस करने के साथ, अब हम इस ट्रेंगल को अपनी पटी के उपर ऐसे रखेंगे, ऐसे करके रखेंगे और यहाँ पे ना सिलाई लगाएंगे आधे इंच का मार्जन लेते हुए, मैंने यहाँ पे ना आधे इंच का मार्जन लेते हुए, हलका हलका मार्ग कर लिया है, अगर आप बिगनर्स हो तो आप भी कर लो, ट्रेंगल के पीच में ना हमने कोई भी गैप नहीं लेना, बिल्कुल साथ-साथ करके ऐसे ट्रेंगल को रखते जाना और शेलाई लगाते जाना है, तो पट्टी की दूसरी साइट पे बिना हमने ट्रेंगल को ऐसे इसी के बराबर रखना है, ऐसे रखेंगे और यहाँ पे बिना आधे हिंज का मार्जन लेते हुए इसे लाई लगाएंगे, तो फ्रेंज मेरे ऐसे ही डिजाइन्स देखने के लिए मेरे फेस्बूक पेज को फॉलो जरूर करें, मैं हर रोज एक नई वीडियो अपने पेज पे डालती हूँ, तो गाइस दोनों तरफ हमने ये वले ट्रेंगल ऐसे स्टिच कर लिए हैं, अब हमने न इन ट्रेंगल को ऐसे बाहर की तरफ निकाल देना है, ऐसे, और इस पट्टी को भी यहाँ से प्रेस कर लेना है, अच्छे से कोई भी सिला ही नहीं लगानी है, दोनों तरफ से हमने ये ट्रेंगल ऐसे बाहर की तरफ निकाल लेने हैं, तो ऐसे हमने ट्रेंगल वाली पट्टी को भी प्रेस कर लिया है, अब हम ये वाली पट्टी को ये वाले पैटरन के उपर बिल्कुल सेंटर में रखेंगे, ऐसे, अगर आप beginner तो इसके पहले center में एक rough stitch कर लीजिये और उसके बाद ना दोणों तरफ कि नारी की सिलाईयां लगाके से stitch कर लीजिये इसके उपर मैं इसके center में rough stitch नहीं कर रही ही इसकी दोणों किनारी की सिलाईयां एसे ही लगा र ही हूँ बिलकुल सेंटर में रखते हुए से नीचे से सिलाई को ऐसे ही हमने गुमा के न दूसरी तरफ ले जाना है तो ऐसे हमने ट्रेंगल्स वाली पट्टी को नीचे वाले पैटरन के उपर स्टिच कर लिया है अब हमने ये जो ट्रेंगल स्टिच किये है इसे हमने खोल लेना है तो सारे ट्रेंगल्स को हमने ऐसे पीछे की तरफ खोल लेना है इसका पैटल सा यनि की पंखुडी सी बनाते हुए बस ऐसे ही हमें सारे ट्रेंगल्स की पंखुडीयां बनाते जाना है इस तरीके से पहले हमने दोनों पंखडियों को ऐसे आपस में stitch कर लेना है और उसके बाद इसके बिल्कुल center में एक चोटा सा पर्ल यहाँ पर यहाँ से stitch कर लेना है यह दिखिए ऐसे अब हम इस पर्ल को न ऐसे पका कर लेंगे डबल टांका करके पंखडी और पर्ल के साथ हमारा यह इन सारे पल न हमने यहां पर ऐसे स्टिच कर लिए हैं और देखिए कितना खूबसूरत और एकदम नया हमारा यह पैटरन बनके तयार हुआ है अब हम इस पैटरन को अपनी कुर्टी के उपर रख के स्टिच करेंगे तो कुर्टी को खोल के सीधा करके रखेंगे और पैटरन को न उपर से दो धाई इन छोड़ के रखेंगे ऐसे क्यूंकि उपर की तरफ न हमारा नेक का जाएगा ऐसे रखेंगे और यहाँ पे ना बिल्कुल की नारी की सिलाई के साथ इस पैटरन को गुर्टी पे स्टिच कर लेंगे तो गैस पैटरन को हमने ऐसे गुर्टी के उपर स्टिच कर लिया है और देखिए कितना ब्यूडिफुल लग रहा है यह कुर्टी के उपर अब हमने इसके उपर अपना नेक रेडी करना है तो उसके लिए नेक को मैंने पहले से ही कट करके एक्स्टा फैब्रिक के उपर पेस्ट भी कर लिया है तो अभी मैं आपको इसकी डिमेंशन बता देती हूँ यानि कि लंबाई और चुड़ाई नेक की चुड़ाई मैंने 6 इंच रखी है और लंबाई इसकी मैंने 4 इंच ली है यह देखिए अब हमने इस नेक को अपनी कुर्टी के उपर ऐसे रखना है बिल्टा करके और बिल्कुल सेंटर में एक रफ स्टिछ लगाते हुए पिर हमने बुकरम के किनारे किनारे पे ओखनाते हैं तो सिलाई हमने यहाँ पे लगा ली है अब हमने यह बीच वाले फैब्रिक को कट कर लेना है सिलाई के साथ आधे आधे इंज का मार्जन लेते हुए तो बीच वले फैब्रिक को भी हमने कट कर लिया अब हम इसमें चोटे-चोटे कट्स भी ऐसे लगा लेंगे तो कट्स भी सारे लग चुके हैं अब हम इस नेक को पलट लेते हैं कुट्टी की उल्टी साइड की तरफ तो ऐसे नेक को पलट दे हुए न हमने यहाँ पर एक किनारी की सिलाई भी लगा लेनी है तो नेक भी हमने उपर की तरफ ऐसे रेडी कर लिया है और देखिए कितना खूबसूरत कुट्टी का डिजाइन हमारा यह बनके तयार हुआ है तो अभी मैं आपको अपनी पूरी कुट्टी रेडी करके दिखाती हूँ रेडी होने के बाद हमारा एक खूबसूरत नेक डिजाइन कुछ ऐसे आ जाएगा तो आप भी यह बनके डिजाइन अपनी कुट्टी पे जरूर ट्राइ करें डिजाइन अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और शियर जरूर कीजिए चैनल को सब्सक्राइब भी जरूर कीजिए साथ में बेल आइकोन जरूर तबाएं ताकि मेरी आने वाली हर नई वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिलती रहे तो चलिए नेक्स्ट किसी और वीडियो के साथ मिलते हैं तिल देन बाई बाई